Hello guys, welcome to English education. Students, आज हम पढ़ने वाले हैं class 12th की पोएट्री से फोर्थ पोएम का Central idea. और ये Central idea है बहुत इजी वे में लिखा है। इससे पहले हम तीन सेंट्रल आइडियाज़ को कंप्लीट कर चुके हैं। प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, साथ ही साथ पोएट्री का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ से आप अपनी सारी पोएम को और Central idea को पढ़ सकते हैं। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारी पोएम का नाम है a thing of beauty. सुंदर चीज़ों पर है और सुंदर चीज़ें क्या हैं? जो नेचर से जुड़ी हुई होती हैं। A thing of beauty is joy forever. जो सुंदर चीज़ें होती हैं वो हमेशा हमें खुशी देती हैं। Its beauty can never vanish. Vanish means होता है समाप्त हो जाना, फेड मीन्स होता है मुरझा जाना। तो ये जो सुंदर चीज़ें होती हैं ये कभी भी वैनिश नहीं होती हैं, समाप्त नहीं होती हैं और कभी भी मुरझाती नहीं हैं। It make it makes a permanent place in our mind and become a source of joy. और ये हमारे मन में एक स्थायी जगह बना लेती हैं और ये हमें हमारे लिए खुशी का एक स्रोत बन जाती हैं। A thing of beauty never disappoint us. जो सुंदर चीज़ें होती हैं वो कभी भी हमें डिसअपॉइंट मीन्स होता है निराश, वो हमें कभी भी निराश नहीं करती हैं। Thing of beauty removes the curtain. Curtain means होता है पर्दा, डार्कनेस मीन्स होता है अंधकार, and gloom from our spirit. Spirit यहाँ पर आत्मा या मन को कहा गया है। तो जो सुंदर चीज़ें होती हैं वो कभी भी हमें निराश नहीं करती हैं और जो सुंदर चीज़ें होती हैं वो हमारे मन से अंधकार के पर्दे को हटा देती हैं, उदासी के पर्दे को हटा देती हैं। और वो सुंदर चीज़ें क्या होती हैं? The sun, the moon, trees, beautiful flowers, small streams, all object are thing of beauty. अब कहा जा रहा है कि जो सन है, मून है, ट्रीज हैं, ब्यूटीफुल फ्लावर्स हैं और स्मॉल स्ट्रीम्स हैं, छोटे झरने हैं, ये सारी चीज़ें सुंदर चीज़ें हैं। These beautiful things of nature make our life sweet, peaceful and happy. और ये नेचर की जितनी भी सुंदर चीज़ें हैं ये हमारे जीवन को मधुर बना देती हैं, शांतिमय बना देती हैं और ये हमें प्रसन्नचित्त बना देती हैं, हमें खुशी देती हैं। तो कैसा लगा Central idea आपको? एक लाइक करके ज़रूर बताएं। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए बाय बाय।